हेलो अस्सलाम वालेकुम welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं सब? आज जी जो मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आई हूँ वो बेसिकली मैं अपना makeup रिमूव करूँगी और जो प्रोडक्ट्स मैं यूज़ करूँगी वो बताऊँगी और साथ में आपको बताऊँगी कि जो है मैं कैसे जो है अपनी skin care करती हूँ, winter skin care basically मैं करने जा रही हूँ। और साथ में आप लोगों को बताऊँगी कि makeup रिमूव करने के साथ साथ आप लोगों को कौन से स्टेप फॉलो करने चाहिए जिससे जो है आपका makeup अच्छे से रिमूव हो जाए और आपके जो हैं क्या कहते हैं साथ में एक्नी वगैरह ना हो, आपका मतलब स्किन फ्रेश हो जाए और उसके जो पोर्स होते हैं वो उसमें जो है makeup रह ना जाए जिसकी वजह से आपके फेस पे एक्नी हो जाते हैं। खैर यहाँ पर मैंने लेंसेज वगैरह उतार लिए हैं। सबसे पहले आपने लेंसेज उतार लेने हैं और लैशेज़ वगैरह रिमूव कर लेनी है और उसके बाद जी आपने कॉटन पैड लेना है और उस पर आपने अप्लाई करना है जी कोई भी मिसलर वाटर या कोई भी makeup removal. बायोडर्मा का भी बहुत अच्छा है और यहाँ पर मैं गार्नियर का मिसेलर वाटर यूज़ करूँगी और आप देख सकते हैं कि ये जो पिंक बॉटल होती है ये ऑयली स्किन वालों के लिए होती है। सबसे मेन पॉइंट ये होता है कि इसके अंदर दो फ्लेवर्स आते हैं और पिंक वाली जो होती है ये है जी ऑयली स्किन वालों के लिए। उसके बाद जी मैंने ऐसे अपने आइज़ पे अप्लाई कर दिए हैं, आप देख सकते हैं दोनों। और उसके बाद मैं तकरीबन एक दो सेकंड के लिए छोड़ दूँगी और उसके बाद इकट्ठे इसको हल्के हाथ से दबा के रिमूव कर दूँगी। और एक मेन पॉइंट कि आपने इसको अच्छे से शेक करके उसके बाद यूज़ करना है, उससे जो है आपका makeup वो सारे जो इसके अंदर पार्टिकल्स होंगे वो मिक्स हो जाएंगे और makeup अच्छे से रिमूव होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने कुछ टाइम उसको अपने आइज़ पे रखा है और इजीली जो है सारा makeup एकदम से निकल गया, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर होगी मेरी आइज़ क्लीन। कोशिश किया करें कि आप makeup लगा के सोया मत करें, उससे ये होता है कि वो फेस पे जम जाता है और सुबह तक जो है आपके पोर्स में वो अच्छे से अपना जो ऑयल वगैरह होता है वो छोड़ देता है, जिससे एक्नी शुरू हो जाता है आपके फेस पे और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होने लगते हैं। खैर सेकंड स्टेप है जी आपने वाइप लेनी है और उससे जो है आपने उसके बाद अच्छे से अपना फेस को क्लीन कर देना। अपने बेस वगैरह जो भी कंटोर पाउडर वगैरह फेस पे जितने भी प्रोडक्ट्स लगे हुए हैं वो इसके साथ आपके रिमूव कर देने हैं। यहाँ पर जी अब आपने क्या करना है, कोई भी क्लिनज़र ले लें, क्लिनजिंग मिल्क ले लें, उसको लगाएं और अच्छे से स्क्रबिंग करें ताकि जितना भी पोर्स में makeup है ना वो सब निकल आएगा। यहाँ पर जी फेस क्लीन कर लिया है स्क्रब करके और उसके बाद आपने क्या करना है जी रोज़ वाटर अप्लाई करना है। कोई भी टोनर ले लें जिससे जो है आपके पोर्स वो अच्छे से जो है क्लॉक हो जाएं। उसके बाद आपने क्या करना है, कोई भी आपका सीरम जो है आप डेली रूटीन में यूज़ करती हैं, मैं यहाँ पर ऑर्डिनरी का नियासिनामाइड यूज़ करती हूँ, ये पोर्स को क्लॉक करता है, श्रिंक करता है। और दूसरी बात ये कि एक्नी जो है इससे नहीं होता, ये बहुत अच्छा है, ऑयली स्किन वालों के लिए बेस्ट है। तो उसके बाद जी आप कोई भी अपना सीरम जो आप यूज़ करती हैं आप वो अप्लाई कर लें। और सबसे लास्ट स्टेप होता है जी मॉइस्चराइज़र। और जितने भी स्टेप्स आपने करने हैं उसमें तकरीबन एक एक सेकंड कुछ टाइम का गैप दे के करना है ताकि पहला जो प्रोडक्ट आपने अप्लाई किया है वो अच्छे से आपकी स्किन में पेनिट्रेट हो जाए, फिर नेक्स्ट अप्लाई करें। और ये कुछ स्टेप हैं और कुछ जो है टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जो कि आपने फॉलो करनी है, जिससे आपकी स्किन makeup के बाद बिल्कुल फ्रेश हो जाएगी, आपके फेस पे एक्नी नहीं होगा। एंड ऐसे ही आप स्किन का ख्याल रख सकते हैं।